इस नव साल की विशेशता रही है कि उन्होंने इंथ्रोस्ट्रक्चर डेवलोप्मेंट के लिए हाइस प्रायरिटी दी है गती शक्ती योजना के द्वारा अलग-अलग इंथ्रोस्ट्रक्चर के प्रोजेक्श में प्लैनिंग से लेकर इंप्लिमेंटेशन तक एक कॉपरेशन, कॉडिनेशन और कम्मुनिकेशन भी प्रस्तापित हुआ है यह हाइवे बनाते समय विशेश रुप से प्रधान मंत्री जी ने जो 120 एस्परन डिस्टिक्ट निकाले है जो 500 ब्लॉक्स जो सोशली एकॉनमिक एजिकुशनली बैकवर्ड है उनके विकास में यह रोड कैसे उपयोगी होंगे इसका भी विचार किया गया है मुझे बहुत खुशी है कि तेलंगना में अभी तक 1,10,000 करोड के प्रोजेक्ट कुछ कम्प्लीट हुए कुछ ongoing है कुछ शुरू हुए है पर विश्वासे मुझे कि 2024 समाप्त होने के पहले हम तेलंगना में 2,00,000 करोड रुपे का निवेश करेंगे और तेलंगना का road infrastructure बहुत ही अच्छे quality का बनाएंगे केवल लैश्टल आईए का काम होरा इसा नहीं है तो नाकपुर से विजेवारा जिसमें आज पैकेज का भुमी पुजन प्रदान मंतर जी कर रहे है यह 594 किलोमेटर है इसकी कीमत 16,000 करोड है और तेलंगना में इसकी लेंग 401 किलोमेटर है इस हाइवे से स्वाभावी कुरूप से काफी बड़े प्रमान पर यहां विकास होगा विशेश रूप से यह हाइवे महाराष्टर तेलंगना और अंधरपदेश से गुजर रहा है और 288 किलोमेटर का जो केरिडर है वो ब्राउन फिल्ड है यहने ग्रीन है पहले यहां रोन नहीं है और इसके करण हम लोग डिस्टंस को भी कम करने जा रहे है नाकपूर विजयवाणा एक्सपेस वे का 402 किलोमेटर तेलंगना राज्ज से गुजर रहा है और यह महाराष्टर के जियोगाओ से तेलंगना राज्ज सीमा तक प्रविश करता है तेलंगना राज्ज में असिफाबाद, मंचेरियल, पेदपल्ले, जैशंकर, भुपालपली, हनुमा कोंडा, वारंगल, खंबम इस जिले से गुजरता है और विजयवाणा के पास मिलता है सिंगरेली, थर्मल प्लांट, NTPC, कालेश्वरम, लिप, सिचय, परियोजना, खंबम, भारंगल, उद्योग, धार्मिक और परेट अंस्तल इसमें विशेश रुप से इसका उप्योग होने वाला है मुझे बहुत खुशी है कि जो इंडुस्ट्रियल क्लस्टर से लॉजिस्टिक पार्क है, पोर्ट के लिए माल भेजना है उसके कारण निश्चित रुप से एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में भी इससे काफी सुविदा पराप्त होगी विशेशुप से तेलंगना में हम एक सूरत, नासिक, नगर, सोलापूर, करनाल और हैदराबाद, चेन्ने इतक एक नया रोड बना रहे है हम अक्सर भाशन में कश्मीर से कन्या कुमारी तक कहते थे पर आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश में वहाँ हमारी मनाली जो है, वहाँ रोतांग पास पर जाने के लिए साड़े तिन घंटे लगते थे अब वहाँ अटल टनेल बनी है, जिसका उग्याटन प्रदानमंत्री जी ने किया है केवल आठ मिनिट में सफर हो जाती है और उस टनेल से बाहर आने के बाद, हम करीब 5 टनेल बना रहे है और हिमाले के बीच में से नया रोड बना रहे है, लद्दाक और लेह तक लद्दाक और लेह के बाद, कारगील के नीचे एक जोजिला एक बाव काफी बड़ी टनेल बना रहा है आशिया की सबसे बड़ी और मुझे खुशी है कि इस टनेल में एस्टिमेट कॉस से 5000 करोड कम हुए उसकी बचत करने का काम हमारे विभाग ने किया है उसके बाद जेडमोर टनेल है और वहाँ से स्रीनगर आने के बाद स्रीनगर और जम्मू के बीच में 18 टनेल है उसमें से 14 टनेल पूरी हुई है और उसी कट्रा के पहले दिल्ली कट्रा एक्सप्रेस हाईवे को लगकर हम दिल्ली आएंगे और दिल्ली से दिल्ली मुंबे हाईवे को लगकर हम सूरत तक आएंगे और सूरस से एक नया रोड बना रहे है सूरस से नासिक, नासिक से अम्मदनगर, अम्मदनगर से सोलापूर, सोलापूर से करनूल और करनूल से हिद्राबाद, करनूल से विजेवारा, करनूल से चन्नई, करनूल से कन्या कुमारी, त्रिवेंदरम और उसके साथ साथ कोचीन तक हम पूरे धक्षिन को जोडने वाले है यानि एक प्रकार से मनाली से शुरू करके कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक आधरनिया मोदी जी के नेतरूतों में हाइवे होगा जिसके कारण डिल्ली से चेन्ने का डिस्टंस 320 किलोमेटर कम होगा लॉजिस्टिक कास्ट कम होगी टूरिजम बढ़ेगा हैदराबाद से विशागा पत्नम 221 किलोमेटर 7000 करोड का रोड हम बना रहे जो तेलंगना में 164 किलोमेटर है इन दोर से हाइदराबाद ये नया इस्प्रेस हाइवे बना रहे ग्रिन फिल्ड वो 787 किलोमेटर है 18000 करोड का और उसके साथ-साथ हाइदराबाद राइपूर ये 325 किलोमेटर 14000 करोड का है मुझे खुशी है कि ये पूरे हाइवे करीब 1,00,00 करोड के है इसकी लेंग्ट 843 किलोमेटर है और तेलंगणा में इसकी कौस्त 30,000 करोड है मुझे विश्वास है कि हाइवे नेटवर्क खड़ा होने से उद्योग व्यापार को बढ़त मिलेगी मैं अकसर American President John of Kennedy जी के प्रसिद्ध वाक्य को दोराते रहता हूँ उन्होंने कहा था कि American roads are not good because America is reach बट America is reach because American roads are good और मुझे खुशी है कि प्रदान मंतर जी के नेत रूत में जो road infrastructure develop होगा वो यहां के माइनिंग इंडस्ट्री को, ट्रेड बिजिनेस को, एक्सपोर्ट इंपोर्ड को और विशेश रुप से जो डेवलप्मेंट की छोटी-छोटी सेंटर से उनको जोड़ कर हम निश्चित रुप से रोजगार का निर्मान करेंगे इंडस्ट्री में कैपिटल इंवेस्ट्मेंट आएगा, जवाल लोगों को रोजगार मिलेगा और जो मोदी जी का सपना है कि आत्म निर्बर भारत बनाना, फाइव ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी बनाना, ये निश्चित रुप से सपना अमरुत काल में पूरा होगा मुझे बहुत खुशी है कि प्रदान मंत्री जे ने यही आमें बताया है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास, सबके प्रयासों से इस देश को निर्मान करना है हमने सबी राज्यों के साथ नय करते हुए, देश के इंफ्रोस्ट्रक्चर को इंटरनेशनल स्टैंडर का डेवलप करने की कोशिश की है और उसी से देश के विकास में चार चान तो लगेंगे ही, पर हमारा रोड इंफ्रोस्ट्रक्चर दिरे दिरे वर्ल्ड स्टैंडर का बनेगा मुझे बहुत कुशी है कि प्रदान मंत्री जी आज इस कारेकरम के लिए आये है मैं अपने विभाग की ओर से उनका अभिनंदन करते वे उनको बहुत-बहुत शुबकामनाय देता हूँ ऐसे और नव पैकेजेस है जो नाकपूर से विजेवाड़ा तक जाने वाले हैं इसी प्रकार से निश्चित रूप से एक बहुत-बड़ा परिवर्तन तेलंगना में होगा और तेलंगना का विकास में प्रदान मंत्री जी के नेतरूत में हमारा डिपार्टमेंट अच्छे रोड तेलंगना के जनता को निश्चित रूप से बना कर देंगे इसी विश्वास के साथ मैं अपनी बाग को समाप्त करता हूँ धन्यवाद नमस्का